हेलो एन है दोस्तों मैं आपको भाई रिजनीश आज एक नए वीडियो लेके आया हूँ ठीक है मेरे भाई हो आज हम LED जो स्पीकर में LED लगती है हमारे वो कैसे लगाना है वो मैं आपको सिखाऊंगा ठीक है तो दोस्तों यह हमारे 10 इंची के दो वूफर से इसमें हम है इसके अंदर जो रिजिस्टेंस लगेगी वह 100 जो अमकी लगी टेकी हमने सब वूफर उपर कर दिया है रहं MV और ये जो की वायर्स भी यहां से यहां से यहां से पुर अंदर रांट देदी है और इसमें जो हम लगाने जा रहे हैं यह लाइट आफ करता हूं यह देखिए अब आप लोगो शायद दिख रहा होगा कि यह 47 Ohm के Z6 10 इंची के वूफर में लगाने के लिए यूज करेंगे 57 OHm के Pedsal Där for यव्यों के लिए अज़ी, आपșणक में लगाएं प्लज के वाले दो वो जान दिक्षा तो गुझा वादा आपको दिखाता हूं तो आपको दिखाता हूं तो पहला इसकी जो रेड वाली वाइर से इस डिशिंस को लगाना है ठीक है और इस डिशिंस को लेगाने के बाद पाँ चुछ के चाज़ाई पीनेजी बटा पटसे में पेश के उसके लगा देंगे अब शोल्ड कर देंगे उसको पूरा पेश लगा लेंगे इसमें पर करें लेट को हमें सब प्लस वाले टर्मिनल पे लगाएं ताती जो यह देखें हमने जो रेड़ वाला हिस्सा है ना प्लस वाले टर्मिनल इसके लगा दिया प्लस और माइनस पर लग जाएगी ठीक है और प्लस वाला हिस्सा आपको रेजिस्टेंस की स्पीकर के जो प्लस वाला हिस्सा वाले अब घ्रमिनल गवाल माला आप जो प्लस वाले लेकिन वाला टर्मिनल रखाएंगे तो ठीक रहेगा दोस्तों कि स्पीकर को वाल प्लस वाला ना ही अप्ते लीडी को एटूए अब हम इसे भी शॉट कर देते हैं भटाक की अब इसे हम टेप कर देंगे ठीक है टेप लगा देंगे इसके को भटाक से इसकी अच्छी करी किसे टेप लगा देनी है आपको इस पर कि अब अब यह माइनस वाली जो वायर है माइनस वाली वायर भी लगा देगे कि यह अब इसका जो है शोड कर देगी बटाक से अब करने क्या है सिंपली इसके टेक लगा देना ठीक है और प्लस जो प्लस वाली वायर्स होंगी स्पीकर्स की इस पे यह दोनों वायर्स लगा देनी है आपको दिखाता हूं पैसे लगा देनी है करती więc बडार्स हो और झाल कर देगा है ूं जो ऊम कर कर दो झाल कर लगा देग्न हम और देग totally अभा Mam कर देगा ह मैं, क्योन है कर दो